आज मैं सोया वड़ी के बहुत ही हेल्दी और बहुत ही टेस्टी नाश्ता बना रही हूँ। इसे तो आप देखते ही बनाएँगे क्योंकि इसे बड़े और बच्चे सभी पसंद करेंगे और ये बहुत ही हेल्दी होता है। एक बार आप बनाकर फैमिली में खिला देंगे ना तो सब इसके स्वाद के दीवाने हो जाएँगे। ये बहुत ही स्वादिष्ट होता है। तो चलिए इस मज़ेदार रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। आज मैं बना रहा हूँ सोया वड़ी पुलाव, जो खाने में बहुत ही स्वादिष्ट होता है। इसके लिए मैं एक कप भर के चावल ली हूँ। ये बिरयानी बासमती चावल है। इसका पुलाव बहुत ही अच्छा लगता है या बिरयानी बना लें। आप कोई भी चावल ले सकते हैं, टुकड़ा ना हो साबुत चावल लें। चाहे पुलाव बनाएँ या बिरयानी बनाएँ, इसके लिए साबुत चावल सही रहता है। टुकड़े चावल से ये खाने में अच्छा नहीं लगता है। तो मैं इसे अच्छे तरीके से धो ले रही हूँ। मैं एक कप ली हूँ। आप अपने ज़रूरत के हिसाब से ले सकते हैं, जितना आपके फैमिली में ज़रूरत हो। और तीन चार बार अच्छे तरीके से इसे धोऊंगी ताकि इसका स्टार्च निकल जाए। जब ऐसे रगड़ कर धोएँ ना तो इतना ज़्यादा ना रगड़ दें कि चावल टूट जाए। आराम आराम से धोएँ। जो सफ़ेद सफ़ेद पानी निकल रहा है ना तो इसे धोकर निकाल देंगे। चावल एकदम खिला खिला बनेगा, चिपकेगा नहीं। धोने के बाद इसे कम से कम 10 से 15 मिनट के लिए भिगो कर छोड़ दें। भिगोने से ये चावल बहुत ही अच्छा बनता है। बिरयानी बासमती चावल है, कोई भी चावल ले सकते हैं, जो बड़ा बड़ा होता है, टुकड़ा नहीं होना चाहिए। अब मैं एक कप भर के सोया चंक्स ले ली हूँ, इसे सोया वड़ी भी बोलते हैं। इसे मैं भिगा दे रहा हूँ गर्म पानी में। इसे भी 10 मिनट के लिए छोड़ दूँगी। एक चम्मच नमक डाल देंगे तो टेस्ट अच्छा आता है। ये भी एकदम सॉफ्ट हो जाता है और बड़ा बड़ा हो जाएगा। इसमें बहुत सारे पौष्टिक तत्व पाए जाते हैं। इसमें अधिक मात्रा में प्रोटीन और फाइबर पाया जाता है, जो ओवरऑल हेल्थ के लिए फ़ायदेमंद होता है। तो लगभग पंद्रह मिनट भिगा कर मैं छोड़ दी थी चावल को भी और इसे भी। अब निचोड़ ले रही हूँ। पानी निकाल दूँगी सोया बड़ी का और चावल का भी पानी निकाल देना है। अच्छे तरीके से निचोड़ के ले लेंगे, इसमें पानी नहीं रहना चाहिए। इसे बड़े और बच्चे सभी पसंद करेंगे। बहुत ही स्वादिष्ट पुलाव बनता है सोया बड़ी के। स्वादिष्ट तो होता ही है, लेकिन हेल्दी बहुत होता है। अब मैं गैस पे कढ़ाई रखी हूँ, इसमें दो चम्मच तेल डाली हूँ, आधा चम्मच जीरा, आधा चम्मच सरसों डाल दी हूँ। थोड़ा सा पक जाए तब इसमें डाल दें तेज़पत्ता, एक तेज़पत्ता डाली हूँ, एक इंची दालचीनी का टुकड़ा और इसमें डाल दे रही हूँ मैं दो तीन लौंग, दो तीन काली मिर्च और दो छोटी इलायची डाली हूँ, आप बड़ी वाली इलायची ले सकते हैं, जो काली वाली इलायची बड़ी वाली होती है ना, उसे भी ले सकते हैं, जो समय से उपलब्ध हो वही ले लें। थोड़ा सा तेल में भूनेंगे लो फ्लेम पर। उसके बाद इसमें एक मीडियम साइज़ के प्याज काट के डाल दी हूँ, जो मैं धोकर बारीक काट ली हूँ। भूनेंगे हल्का सा, बहुत ज़्यादा कलर नहीं चेंज करेंगे प्याज का, हल्का सा इसका कलर चेंज हो जाए बस, ब्राउन नहीं करना है, तभी अच्छा लगता है। और इसमें एक चम्मच भर के लहसुन, अदरक, हरी मिर्च का पेस्ट डाली हूँ, हल्का दरदरा कूट के डाली हूँ। आप चाहें तो बारीक काट कर भी डाल सकते हैं। थोड़ा सा भून लेंगे ना तो इसका कच्चापन ख़त्म हो जाएगा, टेस्ट अच्छा आता है। और प्याज को इतना ही भूनना है, इससे ज़्यादा नहीं भूनना है। आप कलर देख पा रहे होंगे। इसमें एक बड़े साइज़ के आलू डाली हूँ, बड़ा टुकड़ा ऐसे काट के डाल, तब देखने में भी अच्छा लगेगा और खाने में भी। आलू ऑप्शनल है, अगर आलू आपको ना पसंद हो तो ना डालें, लेकिन पुलाव के साथ बहुत ही अच्छा लगता है। थोड़ा सा भून ली हूँ, कलर चेंज हो गया है हल्का सा, तभी आलू का टेस्ट अच्छा लगता है, थोड़ा सा भून लेंगे तो। और जो सोया चंक्स ली हूँ उसे भी डाल दी हूँ। तीन चार मिनट तक दोनों को भूनेंगे इस मसाले के साथ। खड़े मसाले डाली हूँ, टेस्ट बहुत अच्छा आएगा भूनने से, मसाले का टेस्ट तेल में आ जाता है। और एक टमाटर डाल दी हूँ, इसे भी मैं धोकर काट ली हूँ। हल्का सा भूनेंगे तब बढ़िया लगेगा खाने में। गैस का फ्लेम अभी मीडियम रखी हूँ, मसाले भूनते समय लो रखी थी। इसमें आधा चम्मच हल्दी पाउडर और दो चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाली हूँ। कश्मीरी लाल मिर्च है, तीखी नहीं होती है। अगर आपको तीखा पसंद हो तो हरी मिर्च डाल लें, या जो लाल मिर्च आती है तीखी वाली उसे डाल सकते हैं। भूनेंगे तीन चार मिनट तक मसाले के साथ, बहुत बढ़िया टेस्ट आ जाता है। इसमें मैं डेढ़ चम्मच नमक डाल दे रही हूँ। नमक आप अपने स्वाद अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं। नमक और मसाले जो डालना हो इसी समय आप डाल सकते हैं, क्योंकि जब बाद में हम डालेंगे नमक मसाले चावल डालने के बाद तब मिलाएंगे तो चावल टूट जाता है। चावल सॉफ्ट हो गया है, भिगा दी हूँ, और जब गर्म पानी में डाल देंगे तब और जल्दी से नरम हो जाता है। सब मसाले मिलाने के बाद लास्ट में चावल डाल दें। अब चावल को भी दो तीन मिनट तक हल्के हाथ से चलाएंगे, मसाले के साथ मिल जाए और थोड़ा सा भुन जाए। एक कोटिंग बन जानी चाहिए इसके ऊपर मसाले का और तेल का। बढ़िया से मिलाएं और टूटने ना पाए, हल्के हाथ से मिलाना है। उसके बाद इसमें मैं दो चम्मच घी डाल दे रही हूँ। घी डालने से बहुत ही अच्छा लगता है खाने में, टेस्ट भी अच्छा आता है और चावल अलग-अलग हो जाता है सारा।
घी ही डालें, लास्ट में एक से दो चम्मच घी डाल सकते हैं। और जितना चावल लें उसका डबल पानी। मैं जिस कटोरी से एक कटोरी चावल ली हूँ उसी कटोरी से दो कटोरी पानी डाल दी हूँ। चावल का डबल डालें पानी। और एक चम्मच कसूरी मेथी डाल दी हूँ, जो बहुत ही बेहतरीन स्वाद आता है। हल्के हाथ से मिलाते रही हूँ। ध्यान दें, पानी जितना चावल लें उसका डबल डालें। जिस बर्तन से लें, अगर एक कटोरी ले रहे हैं दो कटोरी पानी ठीक है, बढ़िया बन जाएगा इतने में। वैसे चावल के क्वालिटी के ऊपर होता है, थोड़ा बहुत कम ज़्यादा लग सकता है। इसे मैं मीडियम फ्लेम पर कवर कर दी हूँ दो मिनट के लिए। अब इसमें हल्का सा उबाल आने शुरू हो गया है, तब इसमें मैं नींबू का जूस डाल दे रही हूँ। एक नींबू का जूस डाल दें, एकदम खिला खिला पुलाव बनेगा, खाने में भी अच्छा लगेगा, दाना दाना अलग हो जाएगा। अब आठ नौ मिनट के लिए कवर कर दी हूँ। लगभग नौ मिनट के लिए लो फ्लेम पर कवर कर दें और एकदम बढ़िया से पुलाव तैयार हो जाता है। गैस बंद करके पाँच मिनट के लिए और छोड़ दी हूँ। पहले हाथ से दबा कर देख लें, जब ये नरम हो जाए तब गैस बंद करके पाँच मिनट के लिए कवर करके छोड़ दें। हल्का सा ये ठंडा हो जाए तब उलट पलट करें, नहीं तो ये टूट जाता है। ये देखें कैसे एकदम खिला खिला चावल बना हुआ है। जब इसमें एक बार उबाल आ जाए, नींबू का जूस डालने के बाद गैस का फ्लेम लो मीडियम करके इसे आठ से नौ मिनट तक पका देंगे। बहुत अच्छे से ये पक जाता है। अब मैं तेज़पत्ता और दालचीनी का टुकड़ा दोनों निकाल दूँगी, क्योंकि इसका टेस्ट इसमें आ चुका है। बहुत ही बढ़िया रेसिपी बनी है। अगर यह वीडियो आपको ज़रा भी पसंद आए तो अपने फैमिली और मित्रों में शेयर कर दीजिएगा। देखें कैसे दाना दाना अलग हुआ है। चैनल पर पहली बार आए हूँ, अभी तक सब्सक्राइब न किए हों तो प्लीज़ मैं आप सबसे निवेदन कर रही हूँ, बिना सब्सक्राइब किए मत जाइएगा और वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा। ये खाने में बहुत ही स्वादिष्ट होता है। एक बार इस तरीके से बनाकर खिला देंगे फैमिली में सबको, और बच्चे तो सबसे ज़्यादा पसंद करेंगे। जो बाज़ार से खाने जाते हैं ना, कभी नहीं खाएंगे अगर इस तरीके से घर पे बनाकर खिलाएं तो बहुत ही पसंद करेंगे। घर के बनी चीज़ बहुत ही हेल्दी, बहुत ही टेस्टी होती है और शुद्ध भी रहता है बिना मिलावट के। तो आप घर पे बनाएं। सोया बड़ी बहुत ही हेल्दी होती है, इसमें बहुत सारे पौष्टिक तत्व पाए जाते हैं, सभी के लिए फ़ायदेमंद है। ज़रूर ट्राई करें एक बार इसे।